आज हम गाओं में मिट्टी जाच केंड रखोल कर कैसे कमाई करें इस बारे में जानकरी दे रहें। यदि आपकी रुची मिट्टी जाच केंड खोलने में है तो इस वीडियो को पूरा देखें। बाद में कोई सवाल होने पर आप हमसे फूच सकते हैं। मिٹ्टी की जाँच करके यदि खेती की जाय तो इसका फायता अच्छे बादन के रूप में मिलता है। ये सेवा सरकार्दोरा निसुलक दिया जाता है। पर ये हर किसी को उपलब नहीं हो पाता है। ऐसे में किसान बिना मिल्टी की जांच की ही असल खोगो देते हैं, ऐसे में वो अपनी जमीन का सही लाप नहीं ले पाते हैं। कई राज्यों में सरकार दौरा इसना तक पास योगों को मिल्टी की जांच का प्रसिस्चन दिया जा रहा है। उन्हें प्रयुक्साला शुरू करने के लिए मदद भी की जा रही है। मिल्टी की जांच का प्रसिस्चन लेकर इसे शुरू कर सकते हैं। यह बिजनेस उनके लिए सबसे अच्छा बिजनेस है। जिन्होंने एग्रिकल्चर, बायो टेक्नोलाजी, माइक्रो बायोलोजी या चैमिस्टी से अपनी पढ़ाई पूरी किये। जिने इस बाले में नालेज नहीं है, वे भी एक-डो दिन की ट्रेनिंग लेकर इस बिजनेस को सुरू कर सकते हैं। इसे दो तरीके से शुरू किया जा सकता है। पहला पर्मानेन या फिर मोबायल टेस्टिंग सेंटर। पर्मानेन टेस्टिंग सेंटर के लिए किसी खाज जगह पर मित्टी जांच की लेप शुरू करें। लोग वहां आकर अपने खेट की मित्टी जांच करवाकर रिपोट ले जाए। दूसरे तरीके में किसी बैन में लेप को रख लिया जाए। और मुक्ते पर जाकर मित्टी की जांच की जाए। दोनों तरीके से ही लाब कमा सकते हैं। इस बिजनेस को शुरू करने के लिए दो से तीन लाग रुपे की आउसकता होगी। आसपास के गाउ में अधियापका प्रभाव है तो इसके दारा अच्छी कमाई कर सकते हैं। इस बिजनेस में आई की कोई सीमा नहीं है। आपके पास जितने अधिक संक्या में लोग आएंगे उतना ही आपको लाब मिलेगा। मिट्टी जाज गेन के बारे में और अधिक जानकरी के लिए आप वीडियो के नीचे दिएगे लिंक पर क्लिक करें। हमें उम्मीद है आपको जानकरी पसंद आई होगी। जानकरी पसंद आने पर लाइक टेरो सब्क्राइब करें। नमस्कार।